बिहार की राजधानी पटना से 185 किलोमीटर दूर और जिला मुख्याले से 185 किलोमीटर की दूरी पर है गया का बगहर गाउं या गाउं एक तरह से टापू पर स्थित है क्योंकि इस गाउंफ के चारो और नदी है साल के साथ आठ महिने या गाउं नदीयों के पानी से घिरा रहता है तो करीब 200 घर है 800 की आबादी है लेकिन कई दशक बीत गए लेकिन एक अदल पुल इस गाउंफ के लिए नहीं बन सका देखें ये खास रिपूर बिहार की राष्थानी पटना से 185 किलो मीटर दूर गया का भगहर गाउंफ ये गाउंफ टापू की तरह चारो तरफ पानी से घिरा हुआ है देखने और सुनने में तो बहुत अच्छा लगता है लेकिन यहां रह रहे हैं लोग ही बता सकते हैं इनका दर्द क्या है इस और साथ है यहां बच्छों को पढ़ने के लिए भी कंचाओं के लिए और अब तो यहां नगर्पंचाइत में लिज़ा detective लिया इस सब्दा इस गाव में लोग महनों तक पानी के बीच फसे रहते हैं इन नदियों में पानी भी इतना भरा रहता है कि अगर उसे पार कर सड़क तक पहुँचने की कोशिश की जाए तो नसीब में बस मौद आती है इस डर से लोग बर्साद के दिनों में भी अपने घरों से निकलते नहीं करीब 200 घरों में 800 की आबादी वाले इस गाव में शादियों पर भी आफत है कई दशक बीद गए लेकिन एक अदद पुल इस गाव के लिए नहीं बन सका आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ लोग हर साल श्रमदान से नदी में सड़क बनाते हैं ताकि वो अपने बच्चों की शादी कर सकें जन प्रत्रेदी यहाँ सिर्फ वोट लेने आते हैं लेकिन जैसे ही जीतते हैं तो फिर पलट कर गाव नहीं आते बरसात में अगर कोई गंभीर रूप से बीमार हो जाए तो उसकी मौत निश्यती है इस इलाके से आने वाले पिहार के पूर्वसीम जीतर नमाजी ने कहा कि पुल बनाने के लिए प्रयास किया जा रहा है है को लासो नहीं मिला और दूसरा कारण और है कि यहां बालू का जे सिस्टम चल रहा है टेंडर होता है बालू ठाके नदी और गाड़ा करते जा रहा है इमाम गंज का भगर गाओ नदियों से घिरा है और लोगों की परिशानी का अंदाजा इस बात से ही लगाया जा सकता है कि यहां जब तक नदियों में पानी रहता है लोगों का संपर्क बाहरी दुनिया से पूरी तरह कड़ जाता है नियूस बाइसकोप के लिए गया से आशिश की रिपोर्ट होटल हर्ष रेजन्सी में आपके लिए उपलब्द है हर आयोचन के लिए पॉफेट बैंक्वेट हॉल होटल हर्ष रेजन्सी स्वर्णरे खापुल हटिया स्राची आयाई टी जी नीट एस्पेरेंट्स के सपने को पंक देने आ गया है